नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहती है। तो आज हम अदानी ग्रुप के एक स्टॉक की बात करने जा रहे हैं दोस्तों। अगर आप पिछले कुछ महीने से मार्केट से वाकिफ़ है तो आप जानते हैं अदानी ग्रुप के स्टॉक्स मल्टी बैगर साबित हुए हैं। काफ़ी स्टॉक्स हमने टफ डिस्कस किए थे जब वो यहाँ से तीन चार गुना नीचे थे। उसी ग्रुप के एक स्टॉक ADANI TOTAL GAS, जिसका नाम पहले adani gas था पर चेंज करके ATGL हो गया था, तो वहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि दो दिन से LOWER CIRCUIT लग रहा है। एंड यहाँ पर आपको क्या सीखने को मिलेगा कि रिटेल ट्रेडर कैसे फंसता है और जब आप बिना सोचे समझे सिर्फ तेज़ी को देखकर बाई करते हैं तो वहाँ पर क्या इंप्लीकेशंस हो सकते हैं। तो ये वीडियो शुरू करने से पहले बोलना चाहूँगा, जो लोग चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ एनालिसिस मिलता रहे। तो सबसे पहली बात जो नोट करने वाली आप देख सकते हैं अदानी ग्रुप थर्ड इंडियन कॉन्ग्लोमरेट बन गया जो hundred billion dollar market cap, यानी सारी कंपनी की जो कंबाइंड मार्केट कैप है वो हंड्रेड बिलियन डॉलर से ऊपर निकल चुकी है। इससे पहले रिलायंस एंड टाटा ग्रुप है। तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि अदानी ग्रुप के सभी स्टॉक्स ने आउट परफॉर्म किया मार्केट को। जब इंडेक्स डबल हो गया तो वहाँ पर अदानी ग्रुप के स्टॉक्स तीन चार गुना, कुछ स्टॉक्स आपको दस गुना भागते दिखाई दे। इस तेजी की शुरुआत अदानी ग्रीन ने की थी, आप जानते हैं। वहाँ पर फिर ऑपरेटर बेस्ड स्टॉक बन गया था और क्या हुआ, काफ़ी महीनों से स्टॉक एक ही रेंज में अटका है। एंड adani gas की अगर बात करें, आप शेयर देख सकते हैं कि फिलहाल 993.25, आज आठ अप्रैल है और आज के दिन दस परसेंट का LOWER CIRCUIT लगा है। अगर लंबे समय की बात करें तो आप देख सकते हैं स्टॉक लगभग जब दो सौ के आसपास चलता रहा। फिलहाल डेटा जनवरी का है क्योंकि वहाँ पर स्टॉक का नाम चेंज हुआ था, तो यहाँ पर इस तरीके से दिखाई दे रहा है आपको। लेकिन जब दो सौ बीस के आसपास चलता था तब हमने डिस्कस किया था स्टॉक वहाँ पर अच्छा बेस बनता दिखाई देता। फिलहाल चार्ट्स पर देखेंगे और वहाँ से देखिए न्यूज़ के सहारे और जो मार्केट में नवंबर से तेज़ी आई उसके सहारे स्टॉक कहाँ पहुँच चुका है। पर सबसे ज़्यादा नोट करने वाली बात है पिछले दो दिन में स्टॉक लगभग साढ़े बारह सौ पर चल रहा था, अब नाइन नाइन्टी थ्री पर। तो यही गलती करते हैं रिटेल ट्रेडर। आप देख सकते हैं कि तेज़ी में ना यहाँ बाई करेंगे ना यहाँ पर बाई करेंगे, वो जब एग्जॉशन फेस आएगा तब बाई करते हैं एंड यहाँ पर फंस जाते हैं। तो ग्रीडीनेस के चलते एंड जो दिख रहा है उसके चलते फंडामेंटल्स को एनालाइज नहीं करना, बल्कि तेज़ी दिखाई दे रही है तो बाई कर लिया, उसकी वजह से आप ऐसे फंसते दिखाई दे सकते हैं। तो चलिए फंडामेंटल्स को पहले हम कंपनी के देखते हैं। तो बुक वैल्यू आप देखिए स्टॉक की क्या है, पंद्रह रुपये की बुक वैल्यू है स्टॉक की। एंड स्टॉक अब कहाँ चल रहा है, हज़ार के आसपास। तो लगभग अगर आप हाई से देखें तो अस्सी गुना चला गया था स्टॉक अपने बुक वैल्यू के। हालांकि अदानी ग्रुप के बिजनेस ज़रूर एक्सपेंड हो रहे हैं, पर यहाँ से साफ दिखाई दे रहा है कि काफ़ी ओवर वैल्यूड स्टॉक हो चुका था। स्टॉक की प्राइस टू अर्निंग रेशियो आप देखिए टू फोर्टी फोर, तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि हर एक रुपये के लिए, एक रुपये की अर्निंग के लिए आप टू फोर्टी फोर रुपीज़ देने के लिए तैयार हैं। तो यहाँ पर पी काम आता है। आर ओ सी और आर ओ ई अच्छे रहे हैं स्टॉक के, हालांकि जब दो सौ बीस के आसपास था तब अंडर वैल्यूड दिखाई दे रहा था क्योंकि ये नंबर थे और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ का पोटेंशियल था, पर फिलहाल काफ़ी ओवर वैल्यूड हो चुका है। थर्टी परसेंट से ऊपर के दोनों नंबर हमें दिखाई दे रहे हैं। इसी सेक्टर की दूसरी कंपनी से कंपेयर करें तो देख सकते हैं आप गेल सेवन पॉइंट थ्री फोर पी चल रहा है। आईजीएल जो एक अच्छा स्टॉक साबित हुआ है वहाँ पर थर्टी थ्री का पी चल रहा है। एंड दीप एनर्जी वन ट्वेंटी फोर, ये भी थोड़े छोटे रुपए का स्टॉक है थर्टी फाइव के आसपास, तो यहाँ पर भी आपको तेज मूव आते दिखाई देंगे।
पर देख सकते हैं आप ADANI TOTAL GAS का पीई काफ़ी आउट ऑफ द बॉक्स चलता दिखाई दे रहा है। एंड इसको अगर हम कंपेयर करें कंपनी के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड से, तो आप देखेंगे जैसे आईजीएल यहाँ पर 33 का पीई है, लेकिन इसका भी आरओसी लगभग 30% के आसपास है। तो इससे आप कंपेयर कर सकते हैं कि फिलहाल स्टॉक ओवर वैल्यूड है या नहीं। रिजल्ट्स की बात की जाए तो देखिए दिसंबर क्वार्टर में 146 करोड़ का कंपनी ने नेट प्रॉफिट दिया है। इंक्रीज ज़रूर हुआ है, देख सकते हैं पिछले 2 से 3 साल में कंपनी का नेट प्रॉफिट 3 से 4 गुना बढ़ गया है यहाँ पर, पर स्टॉक प्राइस में सब कुछ प्राइस्ड इन हो चुका है। एंड यहाँ पर आप लंबे समय का देखें तो एक सौ बासठ करोड़ से 440 करोड़, 3 गुना हो गया है कंपनी के net profit. Earning per share में काफ़ी ज़्यादा इजाफा। पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिस्टिंग के बाद अर्निंग पर शेयर 2 से सिर्फ 4 रुपये हुआ है और स्टॉक का प्राइस कहाँ जाता दिखाई दे रहा है आप ज़रूर देख सकते हैं। और वहीं पर अब करेक्शन तो आनी बनती थी, ऐसा नहीं है कि पहले करेक्शन नहीं है, पहले भी ज़रूर आई है, पर इस बार काफ़ी स्टीप फॉल होता दिखाई दिया। चार्ट्स में हमें लेवल्स अच्छे से दिखाई देंगे। बैलेंस शीट की बात करें तो देखिए रिजर्व्स अच्छे खासे हैं कंपनी के पास 1500 करोड़ के हैं एंड बोरोइंग्स 408 करोड़ के, तो फंडामेंटली कोई कमी नहीं है। पर यहाँ पर जब एंथुसियाज्म में आकर ज़्यादा बाइंग हो जाती है, वहाँ पर ऑपरेटर फंसा देते हैं रिटेल ट्रेडर को एंड कुछ समय के लिए आपका पैसा ब्लॉक हो जाता है। चलिए चार्ट्स पर देखते हैं, आप देख सकते हैं सीधा स्टीप एक तेज़ी आती दिखी है हमें स्टॉक में, पैराबॉलिक तेज़ी आती दिखी है। तो ऐसी तेज़ी आप जानते हैं कि थोड़े समय चलती है पर सस्टेन नहीं करती। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कहाँ हमने स्टॉक पिक किया था। लगभग नवंबर के टाइम में आप देख सकते हैं स्टॉक 220 के आसपास था। तब हमने डिस्कस किया था कि एक तरीके का ट्रेंड लाइन बना हुआ है, नीचे स्टॉक 50 ईएमए से सपोर्ट ले रहा है एंड यहाँ से कोई नहीं जानता था कि इतने बड़े टारगेट्स आएंगे। मोमेंटम को देखकर हमने छोटा टारगेट निकाला था थोड़े शॉर्ट टर्म के लिए 250 से 260 के बीच में, पर तब क्या हुआ कि स्टॉक यहाँ ज़रूर पहुंचा एंड वहाँ पर न्यूज़ आ गई एंड साथ में नवंबर का महीना आप देख सकते हैं कि कोविड वैक्सीन आई थी, यूएस इलेक्शन थे, तो हैवी वॉल्यूम में बाइंग हुई, बिजनेस मॉडल में चेंज हुआ और वहाँ से आप देख सकते हैं रेस्ट is history. Stock धीरे धीरे साइडवेज करता करता पहले 400 तक पहुंचा एंड वहाँ से मेजर बाइंग आई, जहाँ पर देख सकते हैं आप दो ही दिन में स्टॉक 380 से कहाँ 550 पहुंच गया था। तो हैवी बाइंग हुई स्टॉक में, साइडवेज कंसोलिडेशन दिया, मार्केट का सहारा मिला एंड वहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ से भी 3 गुना हो चुका है, 400 से अब 1200 तक पहुँच चुका है स्टॉक। पहले जो करेक्शन थी एंड अब जो मूवमेंट है उसमें काफ़ी फर्क है। देख सकते हैं आप पहले एक रेंज में करेक्शन होती थी फ्लैग या पेनेंट पैटर्न में एंड यहाँ पर वॉल्यूम्स भी आप देख सकते हैं जब गिरावट होती थी तो वहाँ पर डिक्रीजिंग थी एंड बाइंग में आपको तेज़ वॉल्यूम आती दिखाई दी। पर इस बार जो फॉल है वो काफ़ी ज़्यादा स्टीप है, आपको LOWER CIRCUIT पर फॉल होता दिखाई दे रहा है एंड वहाँ पर वॉल्यूम्स भी हैवी हैं। आप देख सकते हैं आज भी लगभग 3 मिलियन की वॉल्यूम रही है गिरावट में। तो स्टॉक कमज़ोर ज़रूर है एंड सीधा तरीका मैं आपको ऑलरेडी बताता हूँ कि ओवरबॉट करना आपको आरएसआई देखने की ज़रूरत है ना कुछ। सीधी बात आप देखिए स्टॉक का 21 ईएमए 900 पर चल रहा है एंड स्टॉक उस समय कहाँ था 1200 पर, तो 25% अपने 21 ईएमए से। ऐसा जब भी होता है तो स्टॉक दो चीज़ें करता है, वो भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि या तो प्राइस 21 EMA को टेस्ट करने आता है या फिर स्टॉक एक टाइप की साइडवेज करेक्शन करता है। ऐसा आप यहाँ देख सकते हैं 21 EMA 380 पे था एंड स्टॉक था 542 पर, तो बहुत ज़्यादा फर्क था। स्टॉक ने क्या किया, स्टॉक ने साइडवेज मूवमेंट की, 21 EMA का आने का इंतजार किया। जब 21 EMA 460 470 आ चुका था एंड स्टॉक 480 490 पर था, तब मूवमेंट शुरू हुई। ऐसा आपको यहाँ भी देखने को मिल सकता है कि स्टॉक का इस समय 21 EMA 550 पर था एंड स्टॉक 750 पर। साइडवेज मूवमेंट 21 EMA test हुआ, फिर बाइंग आई। तो आप देख सकते हैं इस बार जो मूवमेंट है काफ़ी ज़्यादा स्टीप है एंड जो बड़े प्लेयर्स हैं, जो ऑपरेटर्स हैं, वो अच्छे से जानते हैं कि रिटेल ट्रेडर कहाँ फंसेगा। उनके पास अच्छी एल्गोरिथम्स होती हैं, उनके पास अच्छे हिस्टोरिकल डेटा होते हैं साइकोलॉजी पढ़ने के लिए। एंड यही मैं आपको बार बार बताता हूँ कि स्टॉक में आप फंसे मत, चाहे आपका थोड़ा कम प्रॉफिट हो, आप थोड़ी ऊपर लेकर बाकी सबको देखकर ना फंसिए। एंड यहाँ पर कंपनी काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, 21 EMA test होना का इंतजार आपको करना चाहिए। फिलहाल एक लेवल 950 का दिखाई दे रहा है, यहाँ से गैप अप ओपनिंग हुई थी, ये रेजिस्टेंस था। पर आप जानते हैं जब असली सेलिंग शुरू होती है तब कोई भी लेवल नहीं टिकता, कोई मूविंग एवरेजेस नहीं टिकते। तो वीडियो का मेन मोटिव था कि जब शेयर काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका हो, काफ़ी ज़्यादा हाइप में हो, जब काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में हो, रिटेल ट्रेडर्स तक पहुंच चुकी हो खबर, तब आपको सचेत हो जाना चाहिए। एंड वहाँ पर अपनी कुछ स्ट्रेटेजी के हिसाब से आप आगे चल सकते हैं। जैसे हमने स्ट्रेटेजी डिस्कस की कि आप अगर 21 EMA को एक सपोर्ट की तरह लेते तो आप पूरा ट्रेंड राइट कर सकते हैं। तो फिलहाल स्टॉक काफ़ी कमज़ोर है एंड बाजार भी काफ़ी इंपॉर्टेंट मोड पर है। फिलहाल कोविड के केसेस जारी हैं एंड आप जानते हैं कि गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है। फंडामेंटली भी अगर हम देखें तो फिलहाल लॉकडाउन्स लग रहे हैं वीकेंड्स के, तो सीधी बात है उसका असर ट्रांसपोर्टेशन पर होगा, उसका असर गैस यूज़ पर होगा, तो फंडामेंटली भी ले सकते हैं। पर अकॉर्डिंग टू मी ये जो तेज़ी के बाद गिरावट है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ओवरबॉट होने के कारण आपको गिरावट दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर मेन मोटिव था इस वीडियो के किस तरीके से सडन एक जो ट्रेंड होता है वो रिवर्स करता है, कैसे रिटेल ट्रेडर फंसता है और क्या नहीं करना है, क्या स्ट्रेटेजीज आप यूज़ कर सकते हैं ऐसे गिरावट से बचने के लिए एंड साथ में ट्रेंड को राइड करने के लिए भी। तो अभी फिलहाल अप्रैल क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे तो वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि क्या रिजल्ट्स रहे हैं कंपनी के। तो ये थी दोस्तों adani gas से related latest news and analysis. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।